हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Nishi, welcome to my channel. अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज हम बनाएंगे CAPPUCCINO COFFEE. तो चलिए अब हम इसे शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बाउल में डाल लेंगे दो चम्मच COFFEE POWDER, चार चम्मच शक्कर और तीन चम्मच पानी। और अब हम सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हाँ, मैंने इसके रिक्वायर्ड Ingredients नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, आप उधर जाकर एक बार चेक कर लीजिए। अब मैं यहाँ पर इसे फेंटने के लिए यूज़ करूँगी विस्कर। अगर आपके पास हैंड विस्कर ना हो तो आप बीटर ले सकते हैं, या तो फिर आप इसे फोक या स्पून से भी कर सकते हैं। देखिए, मैं इसे अच्छे से विस्क कर लूँगी। इसे हमें एकदम वाइटिश क्रीम कलर में लेकर आना है। देखिए, मेरा भी वाइटिश क्रीम कलर हो चुका है। इसे हम एकदम फ्लफ़ी बना लेंगे। जब तक ये फ्लफ़ी नहीं हो जाती तब तक हम इसे विस्क करते जाएंगे। तो देखिए, धीरे धीरे करके इसका कलर और भी चेंज होता जा रहा है। वाह, ये कितनी फ्लफ़ी हो गई है। देखिए, है ना, इसका कलर एकदम चेंज हो गया ना, और ये उतनी ही फ्लफ़ी भी है। अगर आपको ये स्टेप नहीं करना है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, पर इसके लिए आपको एक मिक्सी के जार में ये इन्हीं सब चीज़ों को डालकर milk के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है और आपकी CAPPUCCINO COFFEE एकदम रेडी हो जाएंगी। तो चलिए अब हम इसे एक एयर टाइट कंटेनर में फिल कर लेंगे। तो देखिए, अब मैंने इसे एक कंटेनर में डाल दिया है। अब मैं इसे एक से दो हफ्ते तक स्टोर करके रख सकती हूँ और आपका जब मन चाहे तब निकालिए ये मिक्स और अपनी CAPPUCCINO COFFEE को तैयार कर लीजिए। अब यहाँ मैंने दो cup दूध लिया है। इसे हम अच्छा सा उबाल आने देंगे। देखिए, इसमें उबाल आने दीजिए। तो देखिए, दूध में उबाल आ रहा है तो हम इसे अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें अच्छे से उबाल आ चुका है तो हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। और देखिए, मैंने यहाँ पर ग्लास में थोड़ा हर्शीज सिरप लिया है अच्छे टेस्ट के लिए। फिर मैं इसमें हमारा वो जो हमने मिक्स रेडी किया है, फ्लफ़ी मिक्स, वो डाल देंगे।
और इसमें आप ऊपर से एकदम जाग भरा दूध डालिए। हाँ पर अभी हम थोड़ी क्वांटिटी में डाल रहे हैं क्योंकि जो हमारा फ्लफ़ी मिक्स जो हमने रेडी किया है, उसे मिक्स होने में वो बहुत फ्लफ़ी है ना, इसलिए उसे मिक्स होने में टाइम लगेगा। इसलिए हम पहले थोड़ा सा दूध लेकर उसे मिक्स कर लेंगे। बाकी का ग्लास हम बाद में फिल कर लेंगे। इसे आप अपनी स्टाइल में डेकोरेट भी कर सकते हैं। देखिए, अब मैं यहाँ पर coco powder से इसे डेकोरेट कर रही हूँ। Cocoa powder and chocochips. मैं आपको यहाँ पर एक और ग्लास बताऊँगी। यहाँ पर मैंने इतना हर्शी सिरप डाल दिया है और इसे उसी स्टेप से फॉलो किया है। और इसमें भी हम milk ऐड कर लेंगे। तो इसे भी हम coco powder से डेकोरेट करेंगे। बट मैं आपको बताऊंगी कि मैंने डिज़ाइन कैसे दी है। आप एक फोक ले लीजिए और उसकी मदद से हम डिज़ाइन दे देंगे। देखिए, कुछ इस तरह से हम इसे में डिज़ाइन देंगे। वाह, तो देखिए हमारी CAPPUCCINO COFFEE एकदम तैयार है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी रेसिपी। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you guys for watching this video.